वेलकम बच्चों, आप सभी का स्वागत है एक नए वीडियो में एक नए चैप्टर के साथ। ये क्लास 3 का इंग्लिश बुक है, चैप्टर 12, और इस चैप्टर का नाम है Winter And Spring. ये बहुत ही सुंदर एक पोएम दिया हुआ है, आज हम लोग इसकी पढ़ाई करेंगे। तो आइए आज का वीडियो हम लोग शुरू करते हैं। मैं दुलारचंद दास आप सभी का स्वागत करता हूं। आप हमारे साथ जिस प्रकार कदम से कदम मिलाकर चल रहे हैं, हम लोग जल्दी ही मंजिल पे पहुंचेंगे। तो आइए पढ़ना शुरू करते हैं हम लोग। Cruel winter froze the stream, made all things hard with ice and snow. Cruel winter, winter का मतलब होता है ठंडे का मौसम, शरद ऋतु, जब हमें बहुत ठंड लगती है, इसीलिए विंटर को क्रूल कहा गया है। क्रूल मतलब निर्दयी, निर्दयी ठंड। Stream, froze the stream, stream मतलब जो छोटी छोटी नदियाँ होती है और नाले होते हैं, उस सबको ठंड से जमा देती है। निर्दयी शरद ऋतु ने छोटी छोटी नदियों को जमा दिया है। मेड ऑल थिंग्स, सभी चीज़ों को hard, made all things hard, सभी चीज़ों को कठोर कर दिया। विथ आइस एंड स्नो, सभी चीज़ों पे बर्फ़ जमा कर वह उसको हार्ड कर दिया है, कठोर कर दिया है। स्नो, बर्फ़ बारिश करके उसको कठोर कर दिया है। The creatures shivered, the flowers dead, सभी जीव कांप रहे हैं, ठंड से ठिठुर रहे हैं। फ्लावर्स डेड, और फूल जो खिलते थे वो अब मर चुके हैं। Nothing could live and nothing could grow. Nothing मतलब कोई भी चीज़, कोई भी चीज़ जिंदा नहीं है। इसका मतलब है कि कई सारे चीज़ जो है अभी जीवित नहीं है। और एंड नथिंग कुड ग्रो, और कई सारे जीवों की वृद्धि रुकी हुई है, वो बढ़ नहीं पा रहे हैं। और कई सारे पेड़ पौधे, छोटे छोटे पौधे वो बढ़ नहीं पा रहे हैं, ग्रो नहीं कर रहे हैं। Then came summer's kindly warmth, जब बहुत ठंड हमें लगने लगती है तो हम लोग गर्मी का इंतज़ार करते हैं, सोचते हैं कि गर्मी आएगी तो थोड़ा हम लोगों को राहत मिलेगा। तो ठंड के बाद ठीक गर्मी आती है और वह हमें लगता है कि हमारे ऊपर ऊपर वाले दया कर रहा है, वो गर्मी देकर हमारे ऊपर दया की बारिश करता है, हमारे ऊपर दया करता है और हमें बहुत ही सुखद अनुभव होता है। इसीलिए यहाँ पे कह रहा है कि समर्स काइंडली वर्मथ, वो गर्मी हम पे दया करती है, हमें ऊर्जा प्रदान करती है। The sun shone down with love and light, और सन, सूरज जो है तेज चमकने लगता है, उसकी रोशनी हमें बहुत अच्छी लगने लगती है, बहुत प्यारी लगने लगती है और हम उसकी रोशनी को बहुत ही पसंद करने लगते हैं। The hard ice cracked, hard ice जो ठंड की वजह से कठोर बर्फ़ जमी हुई थी, वो गर्मी पाकर, सूरज की रोशनी को पाकर वह टूटने लगता है, क्रैक हो जाता है और धीरे धीरे गलने लगता है और बह जाता है। And life bloomed again in colours bright, और जीवन फिर से हरा भरा हो जाता है, फिर जैसे वो चल रहा था वैसे चलने लगता है, सब कुछ ठीक ठाक हो जाता है। इन कलर्स ब्राइट, और फूल खिलने लगते हैं, कई सारे पेड़ पौधे जो होते हैं जिसके पत्ते हरे नहीं दिखाई दे रहे थे, अब वो उसके पत्ते अपनी कलर में आ जाते हैं और वो चमकने लगते हैं। कई सारे फूल खिल जाते हैं, तितलियाँ उड़ने लगती है और ऐसा लगता है कि पूरी प्रकृति में आनंद आ गया है, बाहर आ गया है। इस तरह से ये पोएम यहाँ पे समाप्त हो जाती है। और इसमें क्या क्वेश्चंस दिया हुआ है, यहाँ पे देखिए न्यू वर्ड्स दिया हुआ है, इसमें कुछ वर्ड्स दिए हुए हैं जो आप इसको पढ़कर याद कर सकते हैं। और यहाँ पे फिल इन द ब्लैंक्स दिया हुआ है क्वेश्चन नंबर वन में। क्वेश्चन नंबर टू में इसका आंसर लिखने के लिए कहा गया है, आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस। और थ्री में there are six seasons in India, get them by heart. यहाँ पे हमारे देश में छः सीजन होते हैं, इसका नाम दिया गया है spring, summer, autumn, the rainy season, pre winter, winter. इसको याद करने के लिए कहा गया है, इसको पढ़कर आप लोगों को याद कर लेना है। तो आइए मैं आप लोगों को इसके आंसर बना के दिखाता हूँ। यह है चैप्टर ट्वेल्व का क्वेश्चन आंसर। क्वेश्चन नंबर वन में फिल इन द ब्लैंक्स दिया हुआ है, यहाँ पे आप देख रहे हैं इसका डायरेक्ट मैंने आंसर दे दिया है, stream, creatures, flowers, kind, summer. आप इसको देखकर अपने बुक में भर सकते हैं। Question number two, answer the following questions. Which season freezes stream? Winter season freezes the stream. Which season makes all things hard? Winter season makes all things hard. Why do creatures shiver? All creatures shiver due to extreme cold. When does summer come? Summer comes after winter. Which things cracks and melts away? Hard ice cracks and melts away.
यहाँ पे यह चैप्टर पूरी तरह समाप्त हो जाती है। अगर हमारे वीडियो से आपको पढ़ाई में थोड़ा भी मदद मिलता है तो आप हमारी वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और इसके अगले चैप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलेंगे। तो आइए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं।